नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 13 अगस्त सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण अधिक मास है, कृष्ण पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की द्वादशी है, सुबह आठ बज के इक्कीस मिनट तक। आगे त्रयोदशी तिथि आ जाएगी। और आज का वार है रविवार। आज प्रदोष का व्रत है। आज के नक्षत्र की बात करें तो आद्रा नक्षत्र सुबह आठ बज के छब्बीस मिनट तक है, आगे पुनर्वसु नक्षत्र पूरे दिन और रात्रि तक है। योग वज्र है दोपहर बाद तीन बज के चौवन मिनट तक, आगे सिद्धि योग है। तो योग की दृष्टि से जहां आज का दिन मिले जुले प्रभाव वाला है, यानी दोपहर तीन बज के चौवन मिनट तक आपका दिन अच्छा नहीं रहेगा, कोई खरीदारी आपको नहीं करनी चाहिए, उसके बाद में दिन शुभ प्रभाव वाला हो जाएगा। करण तैतिल है सुबह आठ बज के इक्कीस मिनट तक, आगे गर करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों जहां सुबह पांच बज के छप्पन मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के छह मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद साढ़े चार बजे से लेकर शाम को छह बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा, इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करना चाहिए और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के पांच मिनट से बारह बज के सत्तावन मिनट के बीच है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है शाम पांच बज के बीस मिनट और शाम छह बज के तेरह मिनट। आज का दिशा शूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहले कोशिश तो ये करें कि पश्चिम दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन अगर जाना अनिवार्य है, बहुत जरूरी यात्रा है, तो परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा घी दलिया या पान खाइए और पांच कदम पीछे चलिए। और जब ये सारी प्रक्रिया आप करें तो अपने हृदय में अपने इष्ट का ध्यान करें या भगवान श्री राम का ध्यान करें और इस दिशा की यात्रा करें। यात्रा बहुत ही शुभ रहती है, सुरक्षित रहती है और कोई भी प्रकार की समस्या आपको नहीं आती। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह सात बज के पैंतीस मिनट से दोपहर बारह बज के तीस मिनट तक, फिर दोपहर दो बज के दस मिनट से तीन बज के पैंतालीस मिनट तक और फिर शाम सात बज के दस मिनट से रात्रि दस बजे तक। तो बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ये जो समय काल है ये ज़्यादा अनुकूल, ज़्यादा शुभ है। कोई अच्छे एफर्ट्स करेंगे उनके सफल होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों मिथुन है, यानी चंद्रमा मिथुन राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वाले आज अपने मित्रों से, बंधुओं से मिल रहे समर्थन से बहुत ज्यादा प्रबल होंगे। वहीं वृष राशि वाले आज कुटुंब के साथ, यानी कुटुंब के किसी व्यक्ति के साथ व्यापार में साथ जुड़ेंगे और ऐसी कोई योजना बनाएंगे। वहीं मिथुन राशि वाले बहुत ज़्यादा भ्रमित रहेंगे, डबल माइंडेड रहेंगे, कहीं ना कहीं उन्हें डाउट बना रहेगा। ऐसे ही कर्क राशि वालों को आज ध्यान रखना है कि आमोद प्रमोद में, मनोरंजन में जरूरत से ज़्यादा धन ना खराब हो जाए, आगे जाके आर्थिक स्थिति में कोई समस्या ना हो।
सिंह राशि वाले किसी मनोकामना पूर्ति का मार्ग पाएंगे। वहीं कन्या राशि वालों के पिता संबंधित शुभ सूचना उन्हें प्राप्त हो सकती है और तुला राशि वाले भाग्य से पाएंगे पूरा पूरा सपोर्ट। वहीं वृश्चिक राशि वाले स्वास्थ्य का ध्यान रखें, नाक गले से संबंधित पीड़ा आपको आ सकती है। वहीं धनु राशि वाले जो अविवाहित हैं उनको मिल सकता है योग्य जीवन साथी। और मकर राशि वाले आज दिए हुए धन को वापस पाने की उम्मीद कर सकते हैं। और कुंभ राशि वाले जो छात्र छात्राएं, खासकर जो गणित, इकोनॉमिक्स, फाइनेंस और अकाउंट से जुड़े हुए हैं, उनके लिए अच्छा समय है। और मीन राशि वालों को अपमानजनक स्थिति का सामना करना पड़ सकता है, तो धैर्य बनाए रखें, ये समय भी टल जाएगा। दर्शकों, आप करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर लाकर आपके जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, संगति का बहुत भारी महत्व है। आप देखिए कि एक खराब फल को अच्छे फलों की टोकरी में रख दें तो सारे अच्छे फल भी सड़ने लगते हैं। और विज्ञान की दृष्टि से भी देखें तो ऊर्जा का स्थानांतरण यानी ट्रांसफर ऑफ एनर्जी एक प्रमाणिक सिद्धांत है, एक थ्योरी है। ऐसे में आप जिनके साथ बैठते हैं उनकी वैचारिक ऊर्जा का प्रभाव आपके जीवन पे, आपके विचारों पे, आपकी मानसिक स्थिति पे निश्चित रूप से पड़ता है। इस पर रहीम दास जी ने एक दोहा बहुत ही सुंदर तरीके से कहा कि ओछे को सत्संग रहीमन तजऊ अंगार ज्यों, तातो जारे अंग सिरे पे कारो लागे। यानी कि ओछे मनुष्य का साथ तुरंत छोड़ देना चाहिए, हर अवस्था में उससे हानि होती है। जैसे अंगार यानी को कोयला जब तक गर्म रहता है, जलता रहता है, तब तक हमारे देह को जलाता है, और जब ठंडा हो जाए तो ठंडा कोयला क्या करता है, वो देह को काला कर देता है। इसी को आगे समझाते हैं कि रहीमन ओछे नरन सो बैर भली न प्रीत, काटे चाटे श्वान के दो भांति विपरीत। यानी स्तरहीन व्यक्ति के बैर ये भी अच्छे नहीं है और जो प्रेम है वो भी अच्छा नहीं है, क्योंकि जैसे श्वान यानी कुत्ता पालेंगे वो या तो मुंह चाटता है और दूसरे का श्वान हो तो काट लेता है। तो ऐसे ही वैचारिक, जो वैचारिक तौर पे स्तरहीन व्यक्ति है, निम्न विचार रखने वाले व्यक्ति हैं, वो हर प्रकार से पीड़ा देते हैं, शत्रुता में भी और प्रेम में भी। तो दूरी बनाए रखें, वो ज़्यादा अच्छी है। सत्संग पे बहुत ज़्यादा ध्यान दे और किस प्रकार की सत्संगति होनी चाहिए, किस प्रकार की जो बुरे लोगों की संगति उससे दूर रहना चाहिए, ये सूझबूझ आपको डेवलप करनी चाहिए। ये आज की ज्ञान चर्चा का सार है। अब बात करते हैं उन विशेष उपायों पर जो आपकी सभी समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं और जिन्हें करके आप असफलता, अड़चनों को जीवन में बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से, कॉन्फिडेंस से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आज आप सभी लोग बिल्व के पौधे लगाइए अधिक से अधिक संख्या में। साथ ही केसर का इत्र भगवान शिव जी पर यानी शिवलिंग पर अर्पित करें और सुबह शिव महिम्न स्तोत्र के पांच पाठ और शाम को ग्यारह पाठ शिव तांडव स्तोत्र के कीजिए, और नहीं कर सकते तो सुन लीजिए। फिर देखिए आने वाला साल कैसे बहुत ही सुंदर बीतता है और भगवान शिव जी की असीम अनुकंपा आपको हमेशा नित्य निरंतर मिलती रहेगी। ऐसे दर्शकों, बहुत बार यूं होता है कि जन्म पत्रिका में कमजोर चंद्रमा, निर्बल या अस्त मंगल के चलते व्यक्ति में आत्मविश्वास की बहुत कमी रहा करती है और एक अनजाना सा भय हमेशा बना रहता है। तो दर्शकों, जब आप भय और आत्मविश्वासहीनता से ग्रस्त हो तो एक छोटा सा प्रयोग करें। करना क्या है कि सिर्फ एक नींबू लें, बेदाग नींबू लें, यानी उसमें कोई दाग धब्बा ना हो, और पांच साबुत सुपारी ले लें, एक काली हल्दी गांठ लें, साबुत वो भी पूरी अच्छे से होनी चाहिए, और काजल की डिबिया ले लें, इक्कीस साबुत काली मिर्च ले लें और ग्यारह लौंग लें और एक सवा मीटर लाल वस्त्र लें। अब ये सारी सामग्री रखकर अपने पूजा स्थान में हनुमान जी के सामने बैठ जाएं और एक भोजपत्र पे या सफेद कागज पर कुमकुम से अपना नाम लिखें, अपनी गोत्र लिखें और इस सामग्री के सहित उस लाल वस्त्र पर रखें और छत्तीस पाठ बजरंग बाण का आपको पाठ करना है। फिर अगले दो दिन इसी तरीके से छत्तीस पाठ, फिर छत्तीस पाठ, इस प्रकार से आपको करने हैं। तीसरे दिन जब पूजा समाप्ति हो जाए तो जो भोजपत्र या सफेद कागज जिस पे आपने नाम गोत्र लिखा था वो हनुमान जी के चित्र के पीछे रख दें और बाकी जो सामग्री है उसको पोटली की तरह बांधकर अपने पूजा स्थान के पास एक लकड़ी की चौकी पर रख दें। फिर देखें कि कैसे जीवन में चमत्कार होता है और आप में एक वीरता, एक साहस और आत्मविश्वास का संचार होने लगता है, एक देवी अनुकंपा आपको महसूस होने लगती है। ऐसे ही दर्शकों, जिन लोगों को सरकारी नौकरी की इच्छा है वो आज के शुभ दिन से बहुत ही अच्छे तरीके से, यानी आज रविवार है, प्रदोष है, बहुत ही शुभ दिन है, तो आज आप उठें सुबह जल्दी और सूर्य नमस्कार करें, प्राणायाम करें, विशेष करके नाड़ी शोधन प्राणायाम, और फिर स्नान करके एक तांबे के पात्र में जल लें, उसमें कुछ गुड़ और कुमकुम मिलाकर ह्रीम सूर्याय नमः, ह्रीम सूर्याय नमः ये बोलते हुए भगवान सूर्य को अर्घ दें। फिर पूजा स्थान पर बैठें, पांच पाठ आदित्य हृदय स्तोत्र के करें, पांच पाठ सूर्य शतनाम के पाठ आप करना शुरू कर दें। ये बहुत ही उत्तम पूजा है, यानी पांच पाठ सूर्य शतनाम और पांच पाठ आदित्य हृदय स्तोत्र। तीन चार महीने अगर आप कर लेंगे तो भगवान सूर्य की असीम अनुकंपा कृपा आपको प्रत्यक्ष अपने जीवन में दिखने लगेगी और सरकारी नौकरी लगने के जो चांसेस हैं बहुत ही ज़्यादा प्रबल हो जाएंगे। जो जॉबलेस हैं, जो अभी कुछ भी नहीं कर रहे हैं, अगर कहीं वो अप्लाई कर रहे हैं तो उनके लिए तो ये रामबाण है। तो दर्शकों, ये थे आज के विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं, आपकी मनोकामनाएं सिद्ध कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक कुलदीप शर्मा जी की सीकर से। 28 फरवरी उन्नीस सौ पिचासी का उनका जन्म है, सुबह छह बज के सात मिनट सीकर। प्रश्न किया है, प्रमोशन कब तक है, भाग्योदय कब तक है।
देखिए कुलदीप जी, आपकी मकर लग्न और वृष राशि की जन्म पत्रिका है। दशम में केतु बली अवस्था में है और दशमेश उच्च राशि में स्थित है, जो कि दर्शा रहे हैं कि आपका करियर बहुत ही मजबूत है, यानी करियर के मामले में आपकी अच्छी पकड़ है, अच्छी गति है। जहां तक भाग्य की बात की जाए तो आप मेहनत से ही आगे बढ़ते हुए आए हैं अब तक, क्योंकि भाग्येश बुध अस्त है। आपके जो प्रमोशन का योग है वो 5 सितंबर से 24 अक्टूबर के बीच में बन रहा है, इसी वर्ष 5 सितंबर से 24 अक्टूबर के बीच। अब आप बुध ग्रह के 7 गुना जाप अवश्य करवा लें, अच्छा सा पन्ना पहन लीजिए ताकि आपका भाग्योदय भी हो जाए और प्रमोशन का जो चांस आ रहा है वो चूक ना जाए। आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है हमारी दर्शक अनुपमा जी की भीलवाड़ा से। 17 मई 1988 का इनका जन्म है, दोपहर दो बज के तीस मिनट भीलवाड़ा। प्रश्न किया है, स्वास्थ्य लाभ कब तक होगा? देखिए अनुपमा जी, आपका कन्या लग्न और वृष राशि है, चौथे भाव में शनि बैठा है जिसकी तीसरी दृष्टि छठे भाव स्थित राहु और मंगल पे है। अब ये स्थिति जो होती है ये पेट और जो इंटरनल ऑर्गन्स है यानी पेट के आसपास के, उनके लिए अच्छी नहीं रहा करती है। तो आपके ऑपरेशन के या गंभीर आंतरिक रोग के योग बन रहे हैं, तो आपको मंगल और राहु की शांति अवश्य करवा लेनी चाहिए। साथ ही साथ बुध ग्रह के 7 गुना जाप करके एक अच्छा सा पन्ना आप गले में पहन लीजिए, तो आपको समस्याओं से आप धीरे धीरे बाहर आएंगी, स्वास्थ्य लाभ भी आपको होने लगेगा। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा सत्संग हमने किया है इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। साथ ही एक निवेदन, श्रावण मास है, वृक्षारोपण करते रहें, जो प्रकृति है यही भगवती, इनकी सेवा करें, जीवन को संवार लीजिए। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है, हम ऐसा क्या करें और किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी खूबसूरत और बेहतरीन बना सकते हैं। और दोस्तों, इसके लिए हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग होगी आपकी, यदि आपको नहीं पता है तो एक उदाहरण देकर आपको बताना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 27 यानी कि 27, तो 2 और 7 को जब आप जोड़ेंगे तो जोड़ आएगा नंबर 9, तो 9 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 13 अगस्त 2023।
आज की तारीख को जब हम जोड़ते हैं वन थ्री यानी कि नंबर फोर, तो नंबर चार जिसके कि स्वामी है राहु। तो आज क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है एक से लेकर नौ मूलांक तक के जातकों पर, आइए आज की रीडिंग में हम जानते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन लेकर आई हूं और साथ ही साथ आपको इंट्रोड्यूस करने जा रही हूं इस सिंगिंग बोल से। मैं आपको कई बार बता चुकी हूं कि वैज्ञानिकों ने भी हमारे मंत्र शक्ति को कितना माना है और मंत्र की वाइब्रेशन के बारे में शोध हो रहे हैं और ये माना गया है कि मंत्र की वाइब्रेशन से बहुत सारी हीलिंग होती है, लोग स्वस्थ होते हैं मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से, भावनात्मक रूप से। तो उसी का एक ये नया तरीका है जिसे कि हम कहते हैं सिंगिंग बोल। इसे भी साउंड हीलिंग में उपयोग में लाया जाता है। जिस प्रकार हमारे मंदिर में जो घंटे लगे हुए हैं, हम जो घंटियां बजाते हैं, टिंगा बेल्स बजाते हैं, उन सबसे एक विशेष प्रकार की ध्वनि उत्पन्न होती है और वो जो ध्वनि है वो जो ब्रह्मांड की जो ध्वनि होती है, जिसे हम अनहद नाद कहते हैं, नाद ब्रह्म कहते हैं, उन सब ध्वनियों के साथ वो अपना जब एक तारगम्य जो है तारतम्य बैठा लेती हैं तो वही जो ध्वनि है वो हमारी ऑटोमेटिक हीलिंग करना शुरू कर देती है। तो जो सिंगिंग बोल है इससे भी ओम का जो उच्चारण है, ओम का जो उच्चारण है, अकार उकार मकार, वो बड़ी ही खूबसूरती के साथ निकलता है। ये अलग अलग साइजेस में आता है और इससे कई प्रकार के जो ब्लॉकेजेस होते हैं, विशेष तौर पर ऊर्जाओं के ब्लॉकेजेस, वो बहुत ही इजीली रिमूव हो जाते हैं, हीलिंग होती है। तो आइए दोस्तों, चूंकि जो ये मैं बात कर रही हूँ ये टिबेटियन बॉल है, टिबेटियन सिंगिंग बोल, और तिब्बत में तो विशेष तौर पर इसका उपयोग किया जाता है हर घर में, जैसे हमारे यहाँ घंटी बजाई जाती है। तो let's start. मैं आपको इससे हीलिंग एक सेंड कर रही हूँ, आप अपने आप को ओपन कीजिए रिसीव करने के लिए और डिवाइन से प्रार्थना कीजिए इसकी हीलिंग आपको प्राप्त हो। और साथ ही साथ ये जो इसके जो साउंड है उसको जब आप सुनेंगे तो आप देखेंगे कि ऑटोमेटिकली एक विशेष प्रकार की शांति भीतर उत्पन्न होगी। So let's start. तो ये जो विशेष प्रकार की जो ध्वनि है, देखिए अभी भी इसकी साउंड है और कई प्रकार की प्राकृतिक चिकित्साओं में इसका उपयोग किया जाता है। न केवल भारत में बल्कि विश्व के कई जगहों पर इस सिंगिंग बोल का और साउंड मेडिटेशन थेरेपी का, साउंड थेरेपी का उपयोग किया जाता है किसी भी प्रकार के मरीजों को स्वस्थ करने के लिए। So this is a very powerful thing. तो अगर आपके घर में घंटी है, अगर आपके घर में शंख है, तो उसको बजाना, उसकी साउंड के बीच में, उसकी ध्वनि के बीच में आप रहना शुरू कर दीजिए। आइए दोस्तों, बिना देर के अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं।
और जानते हैं मूलांक एक के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 13 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमसे कहा जा रहा है, वाइज वन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आप जिस भी परिस्थिति में हैं उसी में आपको खुश रहना है और उसी से आपको लेसन लेना है। आज के दिन आप बहुत ज़्यादा बेचैन फील करेंगे, आप कहीं ना कहीं ये सोचेंगे कि मुझे यहाँ से बाहर निकलना चाहिए, मुझे, मैं बहुत ज़्यादा बेहतर डिजर्व करती हूँ। लेकिन कहीं ना कहीं यदि आप सोच रहे हैं कि आपको जॉब में परिवर्तन करना है या आपको घर को शिफ्ट करना है या किसी रिलेशनशिप से आपको बाहर, आप बाहर निकलना चाहते हैं, तो यकीन मानिए ये सारा कार्मिकली आपके साथ कनेक्टेड है। आज जो भी कुछ हो रहा है और आपको इसी परिस्थिति से लेसन लेना है। डिवाइन आपको ये गाइड कर रहे हैं कि आज के दिन आपको इस परिस्थिति को एक्सेप्ट करना होगा और इसी में से बेहतरीन तलाश करना होगा। कहते हैं ना कि अच्छा या बुरा देखने वालों की नज़रों पर डिपेंड करता है। तो आज आपको अपना जो चश्मा है ना उसको बदलना पड़ेगा और थोड़ा सा लर्निंग और एक्सेप्टेंस का चश्मा पहनना पड़ेगा, सो that जिस भी परिस्थिति में आप हैं उसे आप एक्सेप्ट कर सकें। और ये बहुत ही ज़रूरी है आपके लिए। आज अगर आप कर सकें तो आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ अवश्य करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा, हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 13 अगस्त 2023 के लिए और मूलांक दो के लिए कहा जा रहा है, हाई प्रीस्ट का कार्ड है, कहा जा रहा है कि आज के दिन की जो एनर्जीज है वो बहुत अच्छी है। तो जो भी कुछ आप सोच रहे हैं, जो भी आपका कोई लक्ष्य है, अगर आप अपने करियर के विषय में कुछ पाना चाह रहे हैं, अगर आप अपने पर्सनल रिलेशनशिप में किसी प्रकार का कोई विशेष कार्य करना चाह रहे हैं, तो जो भी आपकी प्लानिंग है ना उसको दूसरों को डिस्क्लोज ना करें, बल्कि खुद उसके ऊपर आपको काम करने की जरूरत है। क्योंकि अगर आप खुद उस चीज पे लगेंगे बिना दूसरों पर आश्रित हुए, आपकी एनर्जीज इतनी पावरफुल है कि जो आज आप चाहेंगे उसको हासिल कर पाने में सक्षम होंगे। तो जो भी चीज आज आप डेवलप करेंगे, अगर आप किसी नए बिजनेस वेंचर में जा रहे हैं, किसी के साथ आप नया कोई प्रोजेक्ट कर रहे हैं, कोई नया कार्य हाथ में आए, तो बिल्कुल उस पर आप आगे बढ़ जाइए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 13 अगस्त 2023 के लिए और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है, ग्रेट टीचर का कार्ड है, नंबर तीन आपका है और आपके जो आ, स्वामी हैं, आपके जो गुरु हैं, वो हैं प्लैनेटर गुरु। तो आज कहना कि गुरु की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है और कार्ड भी वही आया है ग्रेट टीचर का। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको अपने गुरुजनों से आशीर्वाद लेके ही कोई काम करना चाहिए। आपके गुरुजन जो है आपके माता पिता भी हो सकते हैं, आप उनको पहले प्रणाम करें, अपने गुरुदेव को प्रणाम करें और उसके बाद आप आगे बढ़ जाएं। उनकी ब्लेसिंग्स की वजह से बहुत सारे अगर आपके कोई अटके हुए कार्य होंगे तो वो भी आज आगे बढ़ेंगे। कुल मिला के आज का दिन आपका ग्रोथ का है। पिछले काफी लंबे समय से आप इंतजार कर रहे हैं इस सही मोमेंट का, तो आज का दिन आप कुछ आगे जरूर बढ़ेंगे। आप अपनी करियर की ग्रोथ में स्पेशली और साथ ही साथ फाइनेंशियल ग्रोथ में आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 13 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमसे कहा जा रहा है, देखिए आज की जो तारीख है उसका जोड़ भी है नंबर चार, और मूलांक चार के लिए हमसे कहा जा रहा है स्प्रिंग का कार्ड है। वाओ, कहा जा रहा है कि आज का दिन जो है वो बहुत अच्छा है। आज के दिन आपने जो भी कोई मेहनत की थी, जितना आपने एक स्ट्रगल किया था लाइफ में ना आगे बढ़ने के लिए या किसी करियर के लिए, किसी विशेष प्रोजेक्ट के लिए, तो वो आज आगे बढ़ रहा है। आपको ग्रोथ मिल रही है। आपको कहा जा रहा है कि आप आज अपनी चीज़ों को चरितार्थ होते हुए देखेंगे, आगे बढ़ते हुए देखेंगे। नो डाउट रिजल्ट का दिन आज नहीं है, आज किसी बड़ी चीज़ को प्राप्त करने का दिन नहीं है, लेकिन जब आप अपनी मेहनत को, आप अपनी जो आपने मेहनत की है उसमें जब आप दो कदम आगे बढ़ते हैं तो स्वाभाविक सी बात है खुशी होती है। तो जो चीज़ें आपकी अटकी हुई थी वो आज जो है उसमें ग्रोथ लगना चालू हो जाएगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 13 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, ट्रेडर का कार्ड है, आपसे कहा जा रहा है वित्तीय संबंधी मामलों में आपको आज सावधानी बरतने की जरूरत है। विशेष तौर पर ध्यान रखें किसी को भी आज उधार ना दें। यदि आप ऐसा करते हैं तो फिर आपका उधार का पैसा वापस नहीं मिलेगा। तो कहीं ना कहीं आपको कहा जा रहा है कि थोड़ा सा आपको सावधानी बरतने की जरूरत है। और आपको ये भी कहा जा रहा है कि यदि कहीं आपका धन अटका हुआ है, आपने बहुत मेहनत की है, आपको अभी तक नहीं मिल रहा है, तो आपको उसको प्राप्त करने के लिए एफर्ट करने चाहिए, क्योंकि आज का जो दिन है वो है कि आपकी जो पैसे हैं वो क्लियर हो सकते हैं। तो अटका हुआ धन आपको मिल सकता है। यदि कोई कार्य है वो अगर अटका हुआ है तो वो आपका आगे बढ़ सकता है। कुल मिला के सिर्फ देना देना नहीं है, आपको अपने लेना भी है, अपनी चीजें, उसका भी आपको ख्याल रखना है। और केवल लेना लेना ही नहीं है, देना भी है। तो कुल मिला के आपकी एनर्जीज का आज बैलेंस होना बहुत जरूरी है। आज आपसे कहा जा रहा है यदि आप संभव हो तो शिव शक्ति की उपासना करें एक साथ। शिवा की अगर पूजा करते हैं तो शक्ति की यानी कि देवी की उपासना अवश्य करें, और देवी की करते हैं तो शिव की अवश्य करें। आज किसी प्रकार से कोई भी कार्य को अधूरा ना छोड़ें। माता पिता का आशीर्वाद लेना ना भूलें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें हमारे एंजल्स एंड सिस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 13 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है व्हाइट विच का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है सबसे पहले तो आज अपनी सुरक्षा करना बहुत जरूरी है। कवच का पाठ करें। आप जिन भी देवता की उपासना करते हैं अपने इष्ट देव के कवच का पाठ करें, उसके बाद ही आप यात्रा करें। और किसी प्रकार के चैलेंजेस आज आपके समक्ष दिखाई दे रहे हैं, अपने ऑरा को लॉक करके रखें जितना हो सके। जबरदस्ती के वाद विवाद में ना फंसे, और अगर किसी प्रकार का वाद विवाद उत्पन्न हो भी जाता है तो बड़े ही प्यार से वहां से निकल लें। ऐसी किसी प्रकार की परिस्थिति से आज आपको बाहर रहना है। और एक इंपॉर्टेंट बात कि जो भी कोई बाहरी परिस्थिति है वो आपके सोचने विचारने की क्षमता को, आपकी कार्य क्षमता को, आपकी इच्छा शक्ति को प्रभावित नहीं करनी चाहिए। इस बात का भी विशेष ध्यान रखें। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं। आज 13 अगस्त 2023 के लिए और मूलांक सात के लिए कहा जा रहा है प्रोटेक्शन गार्डियन का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है बहुत ज़्यादा भयभीत ना हो किसी प्रकार से। अगर कोई ऐसा आपके समक्ष कोई कार्य है या ऐसी कोई परिस्थिति है जहां पर जिसको सोच सोच के आप बार बार डर रहे हैं, फिर वो चाहे आपकी फैमिली की सिक्योरिटी हो, आपका करियर सिक्योरिटी हो, तो आपको कहा जा रहा है कि अब आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो भी आपने प्रार्थना की अब उसका जवाब आपको मिल रहा है और वो ये है कि परमात्मा आपके साथ हैं। किसी प्रकार से आप डरें नहीं, बल्कि आप खुद की लाइफ पर फोकस करें। आज आप अपनी ग्रोथ पर ध्यान दें, पूरी तरह से अपना जो ध्यान है वो किसी प्रकार से भय से हटाएं, अपने आप को भय से मुक्त करें और निश्चिंत होकर आप अपने कार्य पे पूरा फोकस करें। आज का दिन आपका बहुत अच्छा है, अपनी ऊर्जाओं का आज आप सदुपयोग करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक आठ को लेके हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज क्या बता रहे हैं 13 अगस्त 2023 मूलांक आठ के लिए। और हमसे कहा जा रहा है ट्रेडर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको अपनी एनर्जी एक्सचेंज पर फोकस करना है। आज के दिन आप अगर ट्रेडिंग का कोई काम करते हैं, अगर आप वस्त्रों का काम करते हैं, वस्त्र के व्यापारी हैं, तो आज का दिन आपका बहुत अच्छा रहने वाला है। साथ ही साथ आपको ये भी कहा जा रहा है कि पैसे का इन्वेस्टमेंट जो है आज आप कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ साथ ही आपको फोकस करना है कि जहां से भी मार्केट से आपका पैसा आना है या जो भी कुछ आपकी मेहनत था, मेहनत की आपने, उसका रिजल्ट भी आपको अप्रोप्रिएट तरीके से प्राप्त हो सके, तो उसके ऊपर थोड़ा विचार आज आप करें। और साथ ही साथ नया कोई भी कार्य आरंभ करने से पहले जो है आपकी पुरानी चीजों को सॉर्ट आउट कर लें और उससे जो है फंड आने दें। मतलब कहीं ना कहीं स्पेशली आज का जो कार्ड है वो आपके फंड्स के ऊपर है, आपकी फाइनेंशियल ग्रोथ के ऊपर है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए परमात्मा हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं, एंजल एंसेस्टर्स क्या बता रहे हैं आज 13 अगस्त 2023 के लिए। और हमें गाइड किया जा रहा है मूलांक नौ के लिए फॉक्स स्पिरिट का काम आ, कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि थोड़ा सा चैलेंज आज आप फील कर सकते हैं। आज के दिन आप के समक्ष जो है कुछ चैलेंज आएंगे, कई ऐसे कोई प्रस्ताव होंगे जिसमें कि लोग आपसे सहमत नहीं होंगे, जिसे कहते हैं ना अविश्वास प्रस्ताव, कहीं ना कहीं आपकी बातों से लोग जो है सहमत नहीं होंगे। लेकिन आपको कहा जा रहा है कि आपको हर किसी को आपको खुश नहीं रख सकते आप, तो ये चीज़ को आपको पहले तो जहन में रखना है। और दूसरी बात, आपका जो टैलेंट है उसमें भरोसा रखें। जो आपने सोचा है, जिस चीज़ को आप चरितार्थ करना चाहते हैं, चाहे कितना ही विरोध आपको उस विषय का मिले, यदि आपको लगता है कि आप उससे जन कल्याण का कार्य कर सकते हैं, खुद के परिवार का और समाज के कल्याण का कार्य कर सकते हैं, तो आपको जरूर आगे बढ़ना चाहिए। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। किसी प्रकार की कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।